पॉइंट ओफ यू से आज आपके लिए बेतरी वीडियो लेके आए हैं जो स्टाइंग में बैसिकली जो क्वेटर गेमिंग के लिए यूज होते हैं तो लोग विंडो चेंज करते हैं विंडो चेंज यहां से दिखा देता हूं किस तरह की स्क्रीन होते हैं ब्लू स्क्रीन एर्र ऑफ डैथ किसलिए आता उसकी वज़ुहात मैं आपको मज़ीद बताऊंगा और एक्स्प्लेइन करूंगा एर्र अब डैथ मुस्टली यह विंडो सेमन और विंडो टैन और मुझक दूसरी विंडोस पर आता है लेकिन जो मैंने वीडियो काफी सारी यूट्यूब पर देखी में सिरफ यह बता देते हैं कि हाड़ विर चेंज कीजिए सौर्ट विर चेंज एडिये विंडोर रिन्यू कीज आज हैं और बेसिकली जो पॉइंट जो है बीच में जो हमें मिलता है वो क्या है तो आज हम आपको इस बारे में बताएंगे मजीद सारा प्रॉपल ऐपन्ली खोल के बता देते हैं कि यह एर्र क्या आते हैं और विडियो को मजीद देखते रही है एंट तक जो तीन चार ज है ग्रेंटली सॉल्व हो जाएगा तो सबसे पहले ऑफ डैप्थ मुस्टली ये विंडो सेमन और विंडो टैन और कई दूसरी विंडोस पर आता है लेकिन जो मैंने वीडियो काफी सारी यूट्यूब पर देखी उनमें सिर्फ ये बता देते हैं कि हार्टवर चेंज सौर्टवर चेंज एडिये विंडोरी नहीं कीजिए लेकिन बेसिकली वह ये नहीं बता थे कि उनमें किये ये एर्र क्यों आते हैं क्या वजवात हैं और बेसिकली जो पॉइंट जो है बीच में जो हमें मिलता है वो क्या है तो आज हम आपको इस बारे में बताएंगे मज आदेते हैं कि ये एर्र क्या आते हैं और वीडियो को मजीद देखते रही हैं तक जो तेन चार जो है मुस्तल स्टैब मैं आपको बताऊंगा जिसमें आपका आरल जो है क्रेंट ली सौल हो जाएगा तो सबसे पहले जो है आपका जो है विंडो का वरिजिन जो आपको जो विंडो का विरीजिन करते हैं जिसमें विंडो सैमन है जिसमें आमरे पास वरियों आपके पड़े हो में इसे एक करते हैं तो जो है सब से पहले आपको देखना है कि विंडो का वरिजन decía क्मेठीबल है आपके कंप्यूटर के लिए यह नहीं उसके लावा आपको देखना है कि ये विंडो का वरिजन इंस्टाल हो गया है है अब मसला रहा है कि अरड़ भी तक नहीं है está करने जो है ड्रायवर इंस्टाल करने है सबसे ऑची जो है आपको रहुए कर partido करोंगा इसका Link मैं आपको स्कृप्षिंट में दे दूंगा आपने यह डैवर बूस्टेंज्ट इंस्टाल कर ले ना है और कि कि अगर आपको मिलती है कहीं से तो आप सर्च करके डूंड ले जैगी लेकिन इसकी आक्टिवेशन की जुरूरत नहीं पड़ेगी तो इससे डायवर निस्टाल करने हैं अगर ड्राइवर जो है इसे अगर यह देखिए यह ड्राइवर अपडेट आई हुई है और विडि सारे कर लेने फस्स स्टेप जो है आपने विंडों के बाद ये करना है कि सावरे से पहले ड्राइवर अपडेट करे ने सिर्फ ड्राइवर बूस्टर एक ही एप यूज करेगा अप्लिकेशन जो है दूसरी आप यूज नहीं करिएगा उससे यह फाइदा यह होगा कि जो ड् के लिए नुकसान जोड़े तो नहीं पेस्ट करता पहला पहला स्टैप आपके यह हो गया दूसरा आपने यह चेक करना है का आपका ड्राइवर के बाद जो इश्यू आ रहा है तो क्यों आ रहा है यह ड्राइवर पैक सलूशन हमारे पास उपन हो चुका है इस से आपने ड्र इसके लिए नहीं है राइवर बूस्टर एक अच्छा सोस्ट्वेर है अगर आपका एक्टिव होगा हुआ है तो बहुत अच्छी बात अगर एक्टिव नहीं भी है तो आपके सारे ड्राइवर कर देगा दूसरा स्टैप यह है कि अगर आपका अभी तक आपने लोड होने के लिए वो जो है वो ड्राइवर जो है वो यूज कंपैटिबल यूज होते हैं लेकिन अगर अगर अभी तक आर नहीं आए तो वैलन्ट गूड आपके विंडोस सही हो चुकी है अगर आर आ रहा है तो आपने क्या करना है आपको सलूशन बताते हैं आपने जा जाना है उसको जो है रॉल बेग ड्राइवर अफटेट कर देना है ताकि जो आपके अपकी अपडेट कंपैटिबल नहीं है वो अपडेट खतम हो जाए और या फिर आपने ड्राइवर का मसल़ा नहीं हो था आपको अनिडाल कर के दोबारा कंप्यूटर रीस्टार्ट कर सुझाब खूल रहा है। अगर भी आपको प्रोप्ब्लम नीं उक्ष वहरा तो जो एक का की जोैं ड्राइवर जो आपने ड्राइवर इस में एक ड्राइवर उन्स्टाल करके देख लें ताके आपको एक्सियट हाड के लिए जोई KP ट्राइवर etcetera है वह पता चल जाए जैसे कि driver booster में हम देख लेते हैं कि blue screen error of death जो है mostly driver के गलत होने से की बज़ा से होता है और जी यह हम देख लेते हैं driver कौन कौन से इसमें हुए है और कौन कौन से हमने rollback करने यह देखिए सारे driver हो गए है अपडेट अपडेटेट हैं लेकिन बिलू स्क्रीन ऑफ एरर डेथ नहीं आया लेकिन जब हम जो जो अनकंपटिबर ड्राइवर जैसा कि हम देखें यह साउंड एंड वीडियो कॉंट्रोलर तो यह अगर हम अपडेट करेंगे तो हमारा एरर ऑफ डेथ आ जाएगा दूसरे नमबर पर एक और बात होती है कि बिलू स्क्रीन ऑफ एरर ऑफ डेथ क्यों आता है एक और वज़े भी है वह है चनाब आपकी रैम आपकी रैम जो है वह कंपेटिबलिटी से हट चुकी है उसमें डेस्ट बगारा चुकी और वह प्रोपर्ली सपोर्ट नहीं कर रही है आप करने का ब्हेतरी तरीका ही है कि एक रेजर लें एक रेजर से जो है नॉर्मली जो है रेजर जो इस होती है वह उससे आप साफ कर लिए और अच्छी दरा से साफ करके जो है लगा दें तो आपका एरल यह भी एकcasal हो जाएएंगा बाकी जी यह था कुस्पिस यृ आपको ब वीडियो को कमपाइन करके डिपली समझा दिया है कि यह error of death क्यों होता है अब एक और बात अगर आपका error of death आ रहा है लेकिन आपने सारे के लिए restart को चेक किया होगा इसको अंचेक कर देना है और जनाब इसका इधर 30 होगा इसको आपने सिर्फ जनाब 3 करके okay करके apply कर देना है जिससे आपको computer जो है restart होना बंद हो जाएगा मजीद वीडियो जो है gaming के point of view से मैं आपको next बनाने की बनाऊंगा discord के fps जो है lag कैसे ठीक करने हैं और computer को optimize कैसे करना max gaming performance के लिए best gaming जैसे कि हमारे पास 10 सेंट है इस पे हमारे हमने max fps कैसे लाने है और जनाब आपको मैं डिस्कॉर्ड अपनी डिस्कॉर्ड लिंक देता हूं आपको जो भी problem होगी आपने हमारे से live बात कर सकते हैं वीडियो जो है मजीद इसको इसके लिए हम आपके लिए आत्माव वीडियो बनाएंगे तो हमारे साथ बने जीन लिए डिस्कॉर्ड लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना बुलिएगा विलिए स्क्रीन ओफ एर और ओफ देथ के बारे में अगर आपको कोई और प्रॉब्लम आ रही है तो वो भी हमारे पॉजल के सल्यूशन है आप जरूर पूछे और आपके तावन का शुक्रिया लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए और अगर आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाता है तो इसको वीडियो को शेयर करना मत फिलेगा थैंक यू वरे